Hello friends, welcome back to aim IAS study circle YouTube platform. काफ़ी दिनों के बाद ये खबर देखिए, यूपीपीएससी पीसीएस प्री की 17 मार्च को होने वाली परीक्षा क्या हो गई है, स्थगित हो गई है। अब ये एग्ज़ाम होना है जुलाई में। कब डेट आएगी इसके बारे में लोक सेवा आयोग आपको सूचित कर देगा। एग्ज़ाम पोस्टपोन होना राज्य लोक सेवा आयोग में कोई नई बात नहीं है, अक्सर होता रहता है। लेकिन हैरानी इसलिए हो रही है क्योंकि पिछला जो पीसीएस का एग्ज़ाम कराया था यूपी लोक सेवा आयोग ने, वो रिकॉर्ड टाइम आठ से नौ महीने के बीच में पूरी प्रक्रिया हो गई थी। Pre, mains, interview, final selection, और जो जो सिलेक्शन ले चुके होंगे वो लोग अपनी ट्रेनिंग भी कर रहे होंगे शायद। तो इस बार बड़ी हैरानी हुई कि लोक सेवा आयोग इतने दबाव में कैसे आ गया। आर ओ ए आर ओ वाला जो एग्ज़ाम हुआ था उसको उसको रद्द कराना पड़ा। वो एग्ज़ाम फिर से होगा, उसकी डेट अभी आनी बाकी है। आयोग के ऊपर लग रहा है बहुत ज़्यादा दबाव आ गया था कि अपनी सत्रह मार्च वाले एग्ज़ाम को परीक्षा की वो लग रहा है सुरक्षा नहीं कर पाता। कहीं अगर एग्ज़ाम हो जाता तो कहीं वो लीक ना हो जाए, और फिर आने वाले कुछ दिनों में चुनाव की भी घोषणा है, सरकार पर दबाव आ सकता था। तो हो सकता है राज्य लोक सेवा आयोग उत्तर प्रदेश ने यह फैसला लिया हो कि इस एग्ज़ाम को फ़िलहाल आगे बढ़ा देने में ही भलाई है। प्री के बाद प्रक्रिया को पूरे पूरा करवा लेंगे इस साल के अंत तक। हो सकता है आयोग की ये योजना हो। लेकिन सवाल तो उठते ही है ना कि राज्य लोक सेवा आयोग की प्रणाली में सेंध हर बार कौन लगा जाता है। खैर जो भी हो, जो इस एग्ज़ाम को पोस्टपोन करवाना चाहते थे उनको तो बहुत बहुत बधाइयाँ, और वो लोग ज़रूर निराश हुए होंगे जिनकी तैयारी एक सही दिशा में चल रही थी, वो हुए होंगे निराश। लेकिन तीन से चार महीने कटने में भी क्या टाइम लगेगा, आ ही जाएगा जुलाई भी। तो मज़े करिए, कुछ दिन मस्ती मारिए, शिवरात्रि मनाइए और होली भी मनाइए, पढ़ते भी रहिए, आंसर लिखते भी रहिए, और क्या क्या कहा जा सकता है। दूसरी बात ये, उससे पहले आईएएस का एग्ज़ाम पड़ेगा 26 मई को। तो जिन लोगों ने आईएएस का फॉर्म भरा है वो अब निश्चिंत होकर आईएएस का एग्ज़ाम की तैयारी अच्छी तरीके से कर सकते हैं। कुछ दिनों बाद मैं भी इस प्लेटफॉर्म से आपको हिस्ट्री, ज्योग्राफी और एनवायरनमेंट से संबंधित जो भी चीज़ें हो सकती हैं सिविल सर्विस एग्ज़ाम के लिए 26 मई वाले के लिए मैं आपको प्रोवाइड कराऊंगा फ्री ऑफ कॉस्ट। ठीक है, जब मुझे लगेगा कि कोई टॉपिक ऐसा दिख रहा है मेरे को कि बहुत ही शानदार है जो आ सकता है, उस पर हम डिस्कस करेंगे। ठीक, यूपीएससी की बात हो रही है तो उस पर हम चर्चा करेंगे, ठीक है ना।
तो इस तरीके से हमने देखा कि कैसे यूपी पीसीएस वाला एग्ज़ाम जो है प्री वो हो गया है पोस्टपोन, अब ये होना है जुलाई में, तो पर्याप्त समय है। जिन लोगों ने फॉर्म भर रखा है, जिन लोगों ने दोनों फॉर्म भर रखे हैं, आईएएस का भी पीसीएस का भी, तो वो क्या कर सकता है, अब आईएएस पे फोकस कर सकता है अच्छी तरीके से, अच्छी तरीके से कर सकता है। वैसे अगर एग्ज़ाम 17 मार्च को हो जाता ना, और जिन्होंने फॉर्म भर रखा आईएएस का वो मुक्त हो जाता, फिर असली तरीके से वो तैयारी कर सकता था। एनीवेज सिलेबस लगभग एक जैसा ही होता है, लेकिन आस्किंग स्टैंडर्ड जो यूपीएससी का है उससे आप भली भांति परिचित हैं। तो जो भी है, जो रिवीजन हम लोग बहुत तेज़ी से कर रहे थे उसको आप क्या कर सकते हैं, डिटेल में जाके से देख सकते हैं, ठीक है। तो टाइम मिला है, उसका फ़ायदा उठाइए। वे लोग जिनका सिर्फ पीसीएस है और जिनका आईएएस भी है, वो लोग क्या कर सकते हैं, अपनी तरीके से योजना बना सकते हैं। aimias की तरफ से जो हेल्प मिल सकती है वो आपको मिलेगी। इस बार छब्बीस मई को एग्ज़ाम है, तब तक जो जो वीडियोस या जो जो लेक्चर्स आप तक पहुंचा सकता हूं मैं पहुंचाऊंगा, पूरे यकीन से पहुंचाऊंगा। और रेगुलर इंटरवल्स में आपको वीडियोस मिलेंगे ज्योग्राफी के, हिस्ट्री के, एनवायरमेंटल साइंसेस के और करंट अफेयर्स के। ये चार टॉपिक, ये जो चार सेक्शन है जीएस के, वहाँ से आप तक वीडियो में पहुँचाऊँगा वहाँ के। और यूपी पीसीएस के लिए भी हम लोग चर्चा साथ साथ करते रहेंगे, क्योंकि बात एक ही है। ओके, टॉपिक एक रहेंगे, लेकिन आ, किस प्रकार से क्वेश्चन आईएएस में पूछे जाते हैं, किस प्रकार से पीसीएस में पूछे जाते हैं, इसका थोड़ा सा डिफरेंस क्रिएट करके देख लेंगे हम, ठीक है। तो बने रहिए aimias के साथ और अपनी पढ़ाई करते रहिए। Thank you.